की लड़ाई लड़ेंगी, और आप उस वक्त बहुत कम उम्र की भी थी, लेकिन आप बोलती थी तो आपके कैसेट्स बनते थे, लोग सुनते थे। मैं चाहता हूँ, आपने कहा कि इस, अ, जो आंदोलन है इसका शिखर तो बन चुका है, लेकिन उसकी नींव भी लोग देखें, उसकी नींव कैसे तैयार की गई। वो वक्त मैं चाहता हूँ आप थोड़ा पीछे जाएं और याद करें वो राम आंदोलन जो था, ram mandir का जो आंदोलन था, वो क्या दौर था, वो जब गोली चली, क्या माहौल था जब लोग अयोध्या पहुंच रहे थे, उस दिन को अगर आप याद करें तो।
सुशांत, उस समय कोई लोग सुनते थे क्या, मजाक उड़ाते थे? ये जो दुकान के शटर गिर जाते थे, उसकी एक फुट की देहली पे खड़े होके हम जय श्री राम जय श्री राम के कंकर कंकर शंकर इसका प्राण प्राण में गीता है, जीवन की धड़कन रामायण पग पग पर बनी पुनीता है, यदि राम नहीं है श्वासों में तो जीवन का घट रीता है, नर नाहर श्री पुरुषोत्तम का हम मंदिर भव्य बनाएंगे, सौगंध राम की खाते हैं हम मंदिर वहीं बनाएंगे, इस भाव के साथ। और आप सोचो सुशांत, ना तो कोई साधन थे, ना कोई, ना कोई गाड़ियां थी, मोबाइल फोन तक नहीं होते थे और लोग मजाक उड़ाते थे, तमाशबीन इकट्ठे हो जाते थे। उन सारी परिस्थितियों के बीच में वो प्रारंभ ऐसे था सुशांत, जैसे गंगोत्री से निकली गंगा, छोटी सी धार, और फिर बाद में धाराएं मिलती चली गई, मिलती, और ऐसा विराट रूप, पूरा भारत जनमेदनी बन गया। और जब, जब जनता जनमेदनी बनती है ना सुशांत जी, आप भी जानते हो, तो वो जनार्दन बन जाती है, जनता जनार्दन बन गई। और फिर ये आंदोलन एक संस्था का नहीं रह गया, ये जन आंदोलन बन गया। और आप सोचो सुशांत जी, मैं बहुत साल पहले एक बहुत ही निबिड़ गवई गांव में, बनवासी क्षेत्र में, एक सेठ जी को मैं ले गई दिल्ली से। सोचा वहां जाके कुछ कुआं बाबड़ी, कुछ सड़क बीथी, कुछ, कुछ तो व्यवस्था करवाऊंगी, इनके पास धन है तो इनको जाके उनसे मिलाऊंगी। सबको मैंने इकट्ठा किया, सब मुस्कुरा मुस्कुरा के देख रहे हैं। तो मैंने कहा, तुम देवियां तो इतनी दूर से पानी का घड़े भरकर लाती हो, तो कितना तुम्हें कष्ट होता होगा। वो खिलखिला के हंस गई, बोले इसमें भी कोई कष्ट है? अरे मैंने कहा ये इतने बड़े सेठ आए हैं, इनसे कुछ तो अपनी समस्या बताओ। सुशांत जी, एक बूढ़ी जर्जर काया, चेहरे पे झुर्रियां, वो माँ खड़ी हुई, बोले दीदी माँ सेठ जी को लाई हो तो इन्हें कह दो कि हमारे गांव में राम जी के मंदिर का छप्पर टूट गया है, ये उसकी छत की व्यवस्था कर दे। सोचिए, तन पे वस्त्र नहीं है, पूरा भोजन नहीं है, शरीर को पोषण नहीं है, पर मन क्या मांग रहा है, राम जी के लिए कुछ हो जाए तो हम धन्य हो जाएंगे।
क्या बात है।
ये भारत।
अच्छा, लेकिन आपने भी तो बहुत कष्ट सहा। मैं देख रहा था आप पे 35 एफ आई आर हो गई, आपको भागना पड़ा, छुप कर रहना पड़ा, वो क्या दौर था?
वो सब ये राम जन्मभूमि का, जब वो आप जिस कैसेट की बात कर रहे थे, ये जगाधरी में मेरा भाषण हुआ, किसी ने उसको रिकॉर्ड कर लिया, और वो जो अगर उसका सुशांत जी रिकॉर्ड बनता तो वो वर्ल्ड रिकॉर्ड बनता। वो कैसेट इतनी कॉपी कॉपी हो हो के वो जगह जगह जा रही थी, और वो गाड़ियाँ गाड़ियाँ भर भर के वो कैसेट जाती थी सुशांत जी। और जब कैसेट खत्म हो जाती थी, लोग गुस्से के मारे गाड़ी के ड्राइवर को ही पीट डालते थे कि हमें क्यों नहीं प्राप्त हुई वो। तो उस पे जब प्रतिबंध लगा, मेरी उस भाषण पे प्रतिबंध लगा, फिर मेरे पे प्रतिबंध लगा कि मैं उत्तर प्रदेश में नहीं आ सकती, फलाने स्टेट में नहीं आ सकती, और वहाँ सभाएं होती थी। तो मुझे लगता था कि, और जनता को लगता था रितंभरा आएगी, मुझे लगता था मैं चाहे भेष बदलूं चाहे कुछ भी करूं। और पता है सुशांत, हमको ललितपुर में घेर लिया पुलिस ने। मैंने उस घर के स्त्री की साड़ी पहनी, उसका एक साल का बच्चा गोदी उठाया, घूंघट निकाल के एक किलोमीटर मैं बच्चा उठा के पैदल चली। पुलिस शाम तक उस घर को घेरे रही और मैं अगली सभाएं कर रही हूँ, उस बच्चे को वापस भेजा। इस तरह करके ये पुखराया हम पहुँचे। मेरे, मैंने हरे रंग का सूट पहना था बचने के लिए पुलिस से, और लेकिन वहाँ जनता मेरी प्रतीक्षा कर रही थी। कार्यकर्ताओं ने कहा कि यहाँ जनता बैठी है, तो एक कार्यकर्ता सुशांत दौड़ के गए, पांच छह रामनामी चादरें लेकर आए। मैंने वो अपने प्रिंटेड कपड़ों के ऊपर ही पूरी रामनामी चादरें लपेट ली, कमर में बांध ली, इधर बांध ली, सिर पे पगड़ी बांध के जनता में। मतलब मुझे लगता था कि रात के बारह एक बजे भी सभाएं करते करते मैं पहुंची सुशांत काशी। मैं रात के एक बजे अपने बिस्तर पे लेटी हूँ, बाहर लड़ने की आवाज़ आ रही है। मैं पूछ रही हूँ कि बाहर झगड़ा क्या हो रहा है, तो पता चल रहा है कि 25 किलोमीटर दूर अस्सी हजार लोग इंतजार कर रहे हैं, अभी वो सभा बाकी है। मैं रात के डेढ़ बजे उठती हूँ सुशांत जी, सभा करके सुबह साढ़े चार वापस आती हूँ, एक घंटा रुक के पुनः जागरण के लिए निकल जाती हूँ। मैंने जीवन में कभी उस दौर में बैठकर पलथी मार के भोजन नहीं किया सुशांत जी। मेरा भोजन मेरे हाथ पे गाड़ी में होता था, सारी रात पच्चीस रातें महीने की ट्रेन में, और सारा दिन मंच और माइक, बस जागो हिंदुओं और सरयू की ले सौगंध चढ़ो सिंहासन पर, अपमानित पंचाली काले कोप बड़ो दुशासन पर, एक बार कंकड़ कंकड़ को शिव शंकर हो जाने दो, नेत्र तीसरा खुल जाने दो, प्रलयंकर हो जाने दो, एक बार फिर महादेव हर बम बम हो जाने दो। इस भाव के साथ हमने कार्य किया। चुनौतियां थीं, मेरे गुरु भाई को उठा के ले गए सुशांत जी, घुटने तक रुई बांधी, पंद्रह दिन में धीरे धीरे मिट्टी का तेल तेल डाल के जला के मार डाला। सारी रात हमारा आश्रम है मध्य प्रदेश में अंदर छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में, सारी रात फायरिंग होती थी, मनोबल तोड़ने की कोशिशें होती थी, लेकिन मन में एक साध थी कि सुख दुख की झूठी चाह नहीं, अब जीवन मरण स्वप्न सा है, अब भला मृत्यु का डर कैसा, हम स्वयं मृत्यु को मार चले। और सबसे बड़ी बात है मेरे गुरुदेव, हमारा मंडल, सारी सारी उन प्रतिकूलताओं में, प्रताड़नाओं में, सुशांत जी इसी दिल्ली में हमारे गुरुदेव की गाड़ी कोई अपने घर के सामने खड़ी नहीं कर पाता था। लोग डरते थे कि पुलिस आके दबिश देगी। मैंने स्टेशनों पे रातें काटी, बस अड्डों में कंबल ओढ़ के बैठी रही, भिखारियों के बीच में, खेतों में जो ट्यूबवेल होते हैं ना, छोटा सा ट्यूबवेल का कमरा बना होता है, वहां रातें काटती थी।
लेकिन वो जो दौर था जब कार सेवकों।